Good morning Radhe Radhe दोस्तों, और आप सभी को हैप्पी राधा अष्टमी। तो दोस्तों मॉर्निंग का समय है और आज है शुभ दिन राधा अष्टमी। तो आज राधा अष्टमी है और मैं करती हूँ राधा अष्टमी। तो मैं फास्टिंग करती हूँ आज नमक और अन्न नहीं खाती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ अष्टमी को ना नहीं खाया जाता है नमक और अन्न। तो यहाँ पे माता रानी को मेरी पर्सनल राधा जी की और कृष्ण जी की ये तस्वीर है, जो वृंदावन से मम्मी ना वृंदावन गई थी ना तब लाई थी। तो मैं इन्हीं को राधा अष्टमी के दिन पूजा करती हूँ। तो दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो आप सभी का न्यू ब्लॉग पुष्पा लाइव वर्ल्ड में स्वागत है दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और जहाँ से आप जिस विलेज से या सिटी से देख रहे हो तो एक कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर छोड़िएगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे राधा जी का मैं तिलक चंदन कर रही हूँ और धूप बत्ती करूँगी। बस यही सिंपल सी मेरी छोटी मोटी सी पूजा होती है। तो यहाँ पे मैंने सभी देव देवताओं की पूजन कर ली थी। अब यहाँ पे राधा रानी कृष्ण जी को तिलक चंदन और पूजा करूँगी। तो यहाँ दोस्तों घर हमारा घर मंदिर बनता है कब? जब एक घर तो दो ही लोगों से ही बनती है, एक मिस्त्री और एक स्त्री। तो दोस्तों मिस्त्री तो घर हम एक ईंटे को जोड़ जोड़ के वो ईंटे को घर बनाता है और एक स्त्री जब उस घर को स्वर्ग बनाती है तो उसका हकदार एक स्त्री पर जाता है। तो स्त्री ही घर को स्वर्ग बनाती है। तो हमें प्रत्येक दिन चाहे हालात जैसे भी हो, हमें प्रत्येक दिन अपने घर पे शंखनाद और घंटी की नाद के स्वर ज़रूर गूंजना चाहिए। इससे हमारे घर में सुख शांति तो बनी रहती है, घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। इससे बच्चों पर भी इनका प्रभाव पड़ता है पूजा पाठ का। जो घर में जो बच्चे देखते हैं ना, वही बच्चे जीवन में भी उतारते हैं। तो हमें प्रत्येक दिन अपने घर में ये इन चीज़ों का ज़रूर करने चाहिए, इससे अलग सी खुशी मिलती है और घर भी एक ईंटे का और सीमेंट का घर भी स्वर्ग बन जाता है। तो एक घर को स्वर्ग बनाने में एक गृहिणी का ही हाथ होती है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी पूजन पाठ हो गई है और प्रत्येक दिन मॉर्निंग की और शाम की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। इससे हमारे घर में पॉजिटिव ऊर्जा बनी रहती है। हमारे जो अंदर आत्मा में जो भी जो नेगेटिव चीज़ें छिपी रहती है ना, वो दूर होती है पूजा पाठ से। तो यहाँ पे कोई भी घर के सदस्य एक बार ज़रूर घर पे पूजा पाठ ज़रूर करनी चाहिए प्रत्येक दिन। तो दोस्तों मेरी घर की पूजा तो हो गई थी, उसके बाद मैं आ गई हूँ मंदिर। मेरी मंदिर में भी पूजा हो गई है और आज तो राधा अष्टमी है, मंदिर आना तो बनता है। मेरी रेगुलरिटी की होती है, लेकिन तो विशेष दिन में एक दीप ज़रूर प्रज्वलित करती हूँ मट्टी वाली। तो घर आते ही दोस्तों मैंने प्रसाद लिया और मैंने शरबत बनाया था। आज मेरी फास्टिंग थी और यहाँ पे ये देखिए मेरी खिड़की से हवा भी आती है और आजकल ना खिड़की खुला रखने में भी डर लगता है। एक बार ना इसमें ना सांप भी आई थी तो मैं ना खिड़की बंद ही रखती हूँ ज़्यादातर। बस किचन में जब तक काम करती हूँ ना थोड़ी सी गैस हो जाती है ना तब मैं खोलती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए मैं सूजी का फ्राई कर रही थी और यहाँ पे मैं आटा का डो भी रेडी कर दी थी। थोड़ी सी गीली हो गई थी तो उसे मैं सूखा आटा डाल रही हूँ क्योंकि पूड़ियाँ बनानी है, क्योंकि जब भी कोई पूजा पाठ करो ना तो घर पे कुछ स्पेशल बनाना चाहिए ही। तो यहाँ पे मीठे में मैं हलवा बना रही हूँ और यहाँ पे पूड़ियाँ, उसके बाद मैं थोड़े से चावल बनाऊँगी क्योंकि चावल बस उनके पापा के लिए, बस ये लोग को मन होता है तो थोड़ा बहुत चावल खाते हैं, नहीं तो वो लोग पूड़ियाँ ही खा लेंगे क्योंकि उन लोगों को रोटी ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ पे मैं हलवा बना दे रही हूँ और सुबह मैंने कम रोटी बनाई थी बच्चों के बाद दोनों बच्चे लंच बॉक्स में लेके गए थे क्योंकि सुबह वाली नमक वाली रोटी थी तो वो रोटी हम लोग नहीं, मैं नहीं खा सकती थी इसीलिए। तो यहाँ पे मैं खाने की भी, लंच की भी तैयारी कर रही हूँ और इधर हलवा भी बना रही हूँ। इधर मैंने सब्जी में कोहड़े की सब्ज़ी बना रही हूँ।
गुड मॉर्निंग राधे राधे दोस्तों। तो आप सभी को हैप्पी राधा अष्टमी। और मेरी क्या हो रही है, एक बार मेरी सर्दी खांसी अच्छी हुई है, फिर से मेरे गला में खराश आ गया है क्योंकि जहाँ मैं कहीं दूसरे जगह के पानी पी लेती हूँ ना तो उसका असर मेरा हो जाता है। तो मैं दो दिन के लिए मेरी जहाँ पे मेरा दवाई चलता है ना मैं मैके का, तो मैं वहीं गई थी दिखाने के लिए। तो बस मैके का पानी पिया, फिर से मेरी गला में खराश सा होने लगा है और मैं बना रही हूँ हलवा। तो चावल हो चुका है और मैं अपने लिए हलवा बना रही हूँ क्योंकि आज ना मैं पानी इतना सुबह से गिर रही थी ना ना मैं दूध लाई हूँ और लाइट भी आज बहुत कट रही है तो मैं दूध भी लाने नहीं गई हूँ। बच्चों लोग को स्कूल भेजा, पूजा पाठ हुई, फिर भी अभी लाइट नहीं है हमारे यहाँ। <clears throat> तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ खाना। तो चावल बन चुका है और यहाँ पे हलवा बना रही हूँ, पूड़ी बनाऊँगी और बच्चों सब्ज़ी और दाल। तो फ़िलहाल इसको मैं बना लेती हूँ। और ये मैं आज सूजी सिंपल सा बनाऊँगी पानी डाल के, क्योंकि दूध लाई नहीं हूँ। तो कभी-कभी ना इन चीज़ों को भी झेलना पड़ता है। और अपने लिए मैं उतनी नहीं होती हूँ कि दूध लाना ज़रूरी है, तो मैं शाम को दूध लाऊंगी, आज सुबह तो गई नहीं थी। तो बस चलिए, तो फटाफट से मैं इसमें पानी डालती हूँ। इसको अच्छा सा कलर ब्राउन सा हो गया है।
और मैंने हलवा में पानी डाल दिया था। मेरी हलवा बन के रेडी हो गई थी, सिंपल तरीके से मैंने बनाया था। और यहाँ पे मैंने लगे हाथ सब्जी भी चढ़ा दी है और नमक हल्दी इसमें मैंने डाला है और थोड़ी सी मैंने गोल की जीरा हल्का सा सिलोटी में पीस के जो रेगुलर मसाले होते हैं ना वो डाल दिए हैं। और ये मेरे गैस के जो साइड में है ना लोहे वाली, वो सब मेरा ख़राब हो चुका था, तो ये देखिए काफ़ी हिल रही है क्योंकि न्यू लगी है और वो पुरानी वाली ना सड़ गई थी इसीलिए। तो यहाँ पे मैं सब्ज़ी चढ़ा दी हूँ, ढक दी हूँ क्योंकि इसी धीमा आंच में अच्छा से पकता है। और यहाँ पे मैं हलवा निकाल रही हूँ और सासू माँ के लिए, क्योंकि गिली गिली हलवा ना अच्छा लगता है खाने में।
तो मैं उनको भी दे दे रही हूँ और अपने भी ले ले रही हूँ, क्योंकि सुबह में मैंने सिर्फ़ थोड़ी सी शरबत पी है। तो यहाँ पे मैं हलवा निकाल ली हूँ और ये सब्ज़ी भी बनेगी। चावल मेरा बन चुका था, दावल बनाऊँगी। तो सही मायने में दोस्तों, एक गृहिणी ही घर को स्वर्ग बनाती है, क्योंकि मिस्त्री तो ईंटें, पत्थर और सीमेंट के तो उसे घर का रूप तो दे देते हैं, लेकिन जो उस घर में रहती है ना वो स्त्री नारी, वही घर को सही मायने में उनको घर को स्वर्ग बनाती है। क्योंकि सुबह से लेकर शाम तक एक गृहिणी ही बिना स्वार्थ भाव से अपने परिवार से लेकर घर की ख्याल रखते हैं, उसे कैसे साफ़ सुथरा कैसे रखना चाहिए व्यवस्थित सा तो एक गृहिणी ही उनको करती है। तो इसीलिए ना एक गृहिणी ही घर को स्वर्ग बनाती है तो और एक गृहिणी ही घर को नर्क भी बनाती है। तो एक गृहिणी के ही हाथ में सारी बागडोर रहती है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी देख सकते हो मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, इनके पापा अभी रिफाइन ऑयल लेके आए क्योंकि रिफाइन ऑयल मेरी नहीं थी। तो मैंने यहाँ पे जब आए लेके तो वो मैं यहाँ पे कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है और यहाँ पे पूड़ियाँ तल ले रही हूँ। सारे कुछ मेरा बन चुका था, बस ये पूड़ियाँ होने के लिए बाकी है। तो बस सभी लोग आ भी गए हैं, सबको मैं लंच भी लगा दूँगी और इधर गर्मा गर्म पूड़ियाँ भी तल लूँगी। तो मुझे ना पूड़ियाँ ना खारी वाली जो लाल टाइप की हो जाती है ना अच्छा लगता है। तो सबसे पहले यहाँ गौ माता के लिए एक पूड़ी मैंने निकाल ली हूँ और आजकल गौ माता लोग नज़र नहीं आती है, पता नहीं इधर नहीं आती है और बच्चे लोग को भी नज़र नहीं आता, इनके पापा भी जाते हैं तो उधर उनको गाय मिलती ही नहीं है। तो यहाँ पे फिर भी मैं निकाल के रख देती हूँ और यहाँ पे मेरी खारी खारी पूड़ियाँ बन के रेडी हो गई है। इस तरह की पूड़ियाँ अच्छी लगती है खाने में। तो यहाँ पे देखिए मैंने थाली लगा दिया है, व्रत वाली special थाली, हलवा और पूड़ी और कोहड़े की सब्ज़ी। तो दोस्तों कोहड़ा यानी सीताफल की सब्ज़ी। वीडियो आप सभी को थोड़ी बहुत पसंद आती है ना दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और जो न्यू जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे दोस्तों। तो ये यहाँ पे लग रही है व्रत वाली थाली, तो आ जाइए दोस्तों आप सब भी। तो दोस्तों फिर मिलूँगी अच्छे वीडियो अच्छे ब्लॉग के साथ दोस्तों। राधे राधे और हैप्पी राधा अष्टमी दोस्तों। तो दोस्तों अभी त्योहारों का सिलसिला चल ही रहा है और सभी त्यौहार अभी आ ही रहे हैं। तो दोस्तों bye bye, take care, thanks for watching दोस्तों। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो अच्छे ब्लॉग के साथ। तो बाय बाय।